गणेश चतुर्थी के लिए बिना तले गुड़ और आटे के गुजराती churma ke laddu बनाएंगे। बहुत ही आसान है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती हो और अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और बाजू में दी हुई घंटी ज़रूर दबाइए ताकि नई नई रेसिपी के आपको नोटिफिकेशन आए। तो चलिए बनाते हैं गुजराती churma ke laddu. इसके लिए हमने एक बाउल में दो कप गेहूं का आटा, तो थोड़ा मोटा हो ऐसा हमें लेना है, जो लड्डू के लिए हम लेते हैं वही, और बीच में ऐसा गड्ढा कर लेंगे और उसमें हम पाँच टेबल स्पून घी का मोयन देंगे। तो पहले हम पाँच टेबल स्पून घी डालेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर लगे तो बाद में और एक से दो टेबल स्पून जितना घी डाल के मुट्ठी पड़े ऐसा हमें मोयन देना है। तो मोयन से हमारे जो लड्डू है वो एकदम आप खाओगे तो मुंह में एकदम से ये लड्डू घुल जाएंगे। तो और मैंने दो टेबलस्पून जितना घी डाला है। अच्छे से हम मिक्स करके आटे को मोयन दे देंगे और अभी मुट्ठी हम बनाएंगे। अगर मुट्ठी ऐसी बने तो मीन्स हमने एकदम अच्छे से मोयन दिया है। अभी हम हल्का गरम आधा कप दूध लेंगे। आप चाहे तो हल्के गरम पानी से भी ये आटा गूंद सकते हो। अगर आप दूध डालोगे तो ये लड्डू चार से पाँच दिन अच्छे रहेंगे, पर उसका टेस्ट है वो बहुत ही बढ़िया आएगा। अगर आप पानी लोगे तो ये पंद्रह दिन तक लड्डू अच्छे रहेंगे। तो थोड़ा-थोड़ा हल्का गर्म दूध छिड़क के हम सख्त आटा गूंद लेंगे। तो इधर मुझे आधे कप और ऊपर मुझे एक से दो चम्मच दूध की ज़रूरत पड़ी है, तो छोटे दो चम्मच जितना मैंने दूध और डाला है। अच्छे से हम आटे को मसल लेंगे और अभी हम उसमें से चार से पाँच लोइया, आप चाहे तो बड़ी लोइया भी बना सकते हो, मैं इधर चार से पाँच लोइया बना लूँगी। तो ये आटा ऐसा सख्त होना चाहिए, अगर आप एकदम ढीला कर लोगे तो हम इसकी रोटी बेल नहीं पाएंगे। इसको रोल करते टाइम हमें सूखा आटा नहीं लेना है। तो ऐसी मैंने लोइया बना ली है। अभी हम एक लोइया ले लेंगे और उसे हम बेल लेंगे। तो ये आप देख सकते हो हमारा आटा सख्त है। तो आधे कप से आपको एक दो छोटे चम्मच ज़्यादा दूध आप लोगे तो आपका आटा भी ऐसा हो जाएगा। तो मैंने लोइया को थोड़ा बेला, वापस हम गोल शेप दे देंगे ताकि इसका अच्छा सा शेप आए। कोई प्रॉब्लम नहीं अगर आपका ये गोल शेप ना आए तो हमें इसे ऐसे भी इसका हमें चूरमा बनाना है, तो कोई से भी शेप में आप इसको बेल सकते हो। तो मैंने इसे बेल दिया है। इसी तरीके से हम सारी लोइया का ऐसे रोटी थोड़ी मोटी हो ऐसी हमें बेल लेनी है। और अभी मैं इसे मिट्टी के तवे पर सेक लूँगी।
मिट्टी का तवा गरम है और हम गैस की फ्लेम एकदम स्लो करेंगे। तो मीडियम गरम था तभी मैंने रोटी डाल के एक मिनट के लिए सेका स्लो फ्लेम पे और वापस दूसरी साइड पलट के हम इसे एक मिनट के लिए और सेकेंगे। और अभी हम दोनों साइड हल्का हल्का ऐसे प्रेस करके और अच्छे से ऐसी हल्की डिज़ाइन आए तब तक ही हमें सेकना है। तो रोटी इधर हमारी जलनी नहीं चाहिए, तो खास आपको ध्यान रखना है। तो आप देख सकते हो एकदम बढ़िया सी और बिल्कुल जली नहीं ऐसी हमारी रोटी सिक के तैयार है। इसी तरीके से मैंने दो मिट्टी के तवे रखे थे। आप चाहे तो रोटी के तवे पर आयरन का जो आता है उसके पर भी स्लो फ्लेम पर सेक के रोटियां रेडी कर सकते हो। तो ये तैयार है, इसे हम ठंडा करेंगे। तब तक एक पैन ले लेंगे, उसमें हम तीन टेबलस्पून घी गरम करेंगे और उसमें हम तीन टेबलस्पून बेसन डाल देंगे और बेसन को हमें दो से तीन मिनट के लिए सेकना है। तो अभी कलर पीला है थोड़ा, पर लाइट थोड़ी आ रही थी तो हल्का ऑलरेडी ये गोल्डन दिख रहा है, पर हम इसको गोल्डन होने तक सेकेंगे। तो अभी लाइट बराबर है, तो आप देख सकते हो अभी येलो है। अभी इसे हमें गोल्डन हो जाए तब तक स्लो टू मीडियम फ्लेम पर चलाते हुए इसे सेकना है। तो आप देख सकते हो बढ़िया सा कलर आ गया है। अभी हम गैस की आंच बंद कर देंगे और तीन टीस्पून या फिर एक से दो टेबलस्पून जितनी सूजी डालेंगे। ये मिश्रण अगर आप लड्डू में डालोगे तो जैसे आप बेसन की बर्फी का थोड़ा सा टेस्ट आएगा और आपके लड्डू और स्वादिष्ट बनेंगे, इसलिए हमें ये डालना है। सूजी डालने के बाद एक मिनट के लिए लगातार चलाते रहना है और फिर हम इसे गैस पर से नीचे उतार के साइड में रख देंगे। और अभी जो हमने रोटियां बनाई वो आप देख सकते हो ठंडी हो गई है। अभी हम इसके ऐसे टुकड़े कर लेंगे। तो कोई ज़रूरी नहीं बड़े छोटे जैसे भी आपको करने हैं ऐसा कर लीजिए, क्योंकि हम ऐसे भी इसको मिक्सी में डाल के पीसने वाले हैं। तो अभी मैंने मिक्सर जार बड़ा वाला ले लिया है, उसमें हम आधा मिश्रण डालेंगे और इसे हम चार से पाँच बार पल्स करेंगे। तो mixture on off on off करके हमें इसे पीसना है। तो आप देख सकते हो ऐसा चूरमा अगर आपको लगे कि टुकड़े ज़्यादा रहे हैं तो एक से दो बार और पल्स करें। तो अभी हम बड़ा सा बर्तन ले लेंगे, उस पर ऐसी बड़ी छन्नी रख देंगे और चूरमा अभी हम इसे बोलेंगे तो चूरमा डाल देंगे और हम इसे छान लेंगे। बड़े-बड़े जो टुकड़े रोटी के रह जाए उसे वापस हम मिक्सी में डाल देंगे और बचे हुए रोटी के टुकड़े हैं उसके साथ हम इसे पीस के वापस हम इसे छान लेंगे। तो मैं इसे छान लूँगी। तो अभी मैंने दूसरा चूरमा भी पीस लिया है, उसे भी हम छान लेंगे। तो ये हमारा सादा चूरमा बनके तैयार हो गया है। अभी हम उसमें बेसन और जो हमने सूजी सेकी थी वो डाल देंगे। तो आप देख सकते हो कैसा बढ़िया सा कलर आया है। मैंने एकदम अच्छे से उसे सेक लिया है और एकदम अच्छे से चूरमे के साथ हम ये मिश्रण को मिक्स कर देंगे।
तो ऐसे अच्छे से मैंने मिक्स कर दिया है। अभी हम उसमें थोड़ा सा इलायची पाउडर और ड्राई फ्रूट्स, आप काजू बादाम किशमिश जो भी हो वो आप डाल सकते हो। तो आधा टीस्पून इलायची का पाउडर और 10 से 12 बादाम और 10 से 12 काजू के टुकड़े डाले हैं। अच्छे से मिक्स करके हम चूरमा को थोड़ी देर के लिए साइड में रखेंगे। अभी एक पैन ले लेंगे और उसमें हम आधा कप घी गरम करेंगे। आप चाहे तो थोड़ा कम भी ले सकते हो, बाद में अगर आपको ज़रूरत लगे तो ऊपर से भी डाल सकते हो। तो इधर मैंने आधा कप घी गरम किया है। हल्का गरम हो उतना ही करना है, बहुत ज़्यादा गरम नहीं करना है। और उसमें हम आधे कप और ऊपर हम दो से तीन टेबलस्पून जितना कद्दूकस किया हुआ या बारीक काटा हुआ गुड़ डालेंगे और हम इसे आधे मिनट के लिए ही ऐसे गरम घी में इसे मेल्ट करेंगे। तो अभी मैंने गैस की आंच बंद कर दी है। तो गुड़ डाल के सिर्फ गुड़ पिघले उतना ही हमें गरम करना है, ज़्यादा गरम नहीं करना है। अगर आप ज़्यादा गुड़ को गरम करोगे तो लड्डू आपके एकदम हार्ड हो जाएंगे, तो ख़ास ध्यान रखना है। तो ऊपर से ऐसे फैलाते हुए घी और गुड़ का मिश्रण डाल देंगे एकदम अच्छे से। पहले हल्का गर्म है इसलिए मैं चम्मच से मिक्स करूंगी और जैसे ही छूने लायक हो जाएगा मैं तुरंत ही इसको अच्छे से हम गुड़ और घी को पूरे चूरमे के साथ मिक्स करेंगे। तो एकदम ही हल्का गर्म है, बहुत ज़्यादा नहीं। आप चाहे तो पहले से भी हाथ से ही इसको मिक्स कर सकते हो, पर ध्यान रखिए गर्म बहुत आपका घी नहीं होना चाहिए। और अभी हम ये मिश्रण में से गोल गोल छोटे बड़े जैसे भी आपको चाहिए ऐसे लड्डू बनाएंगे। तो ऐसे चूरमा हम हाथ में लेंगे और दोनों हाथ की, तो आप देख सकते हो मुट्ठी पड़े ऐसा हम गोल गोल शेप देते हुए इससे हम लड्डू बनाएंगे। तो इस रेसिपी से आप बारह जितने लड्डू बना सकते हो। तो मैंने छोटे बनाए हैं, बहुत ज़्यादा बड़े नहीं बनाए हैं। तो इसी तरीके से तो एकदम प्रेस दे के हमें इसे ऐसे दबा के गोल शेप देना है। तो आप देख सकते हो बढ़िया से लड्डू मैंने रेडी कर लिए हैं। अभी हम खसखस या फिर आप हम इसे पॉपी सीड्स भी बोलते हैं, एक से दो टीस्पून ले लेंगे और ऐसे हम इसे फैला के लड्डू को ऐसा थोड़ा सा रोल करेंगे खसखस में और फिर हाथ से दबा के हम खसखस ऐसे लड्डू को लगा देंगे। जब आप लड्डू सेट करें तभी ज़ोर से थोड़ा एक बार इसे आप फेंकिए ताकि नीचे उसका अच्छा सा शेप आ जाएगा। तो इसी तरीके से मैं सारे लड्डू खसखस से ऐसे कोट कर लूँगी। तो आप देख सकते हो हमारे बढ़िया से लड्डू तैयार है। ये आटा हमने दूध से बनाया है तो चार से पाँच दिन आपके लड्डू अच्छे रहेंगे। अगर आप पानी से ये आटा गूंदोगे तो ये पंद्रह दिन तक अच्छे रहते हैं। अगर आपके चूरमा के लड्डू बराबर नहीं बनते तो इस तरीके से आप एक बार बिना तले ज़रूर ट्राई करिए, आपको बहुत ही पसंद आएगी। तो आप ये मेरी रेसिपी ट्राई करें और मुझे कमेंट में बताएं कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। Thank you for watching.